नर्मदा नदी पर बंदा सरदार सरोवर बांध जिसकी उचाई 146.5 मीटर है जो की देश का सबसे उचा बांध है और वही से ये सडक जो आप देख रहे हैं उसी सडक के जरिये सरदार पटेल की सबसे बड़ी प्रतीमा पर पहुचा जाएगा जिसकी किलोमीटर है 3.2 यानि पर नर्मदा नदी के किनारे पर सादू बेल्ट पर बनाई गई है इसकी उचाई 182 मीटर और अगर जमीन से कहें तो 220 मीटर की ये पूरी उचाई रहेगी और आप जो देख रहे हैं सरदार पटेल का जो जैकेट है वो बनके तयार हो गया है साथ ही उनकी जो शॉल है वो भी बन चुकी है जिस गैलरी में लोग खड़े होकर पूरी वैली का नजारा देखेंगे वो नजार वो जो प्लैटफॉर्म है वो भी बन चुका है और अब सरदार पटेल का जो सर है वो लगाने का काम शुरू हो जाएगा और बनमाना यही जा रहा है कि 15 अक्तूबर तक स लगाने का जो काम है वो खत्म हो जाएगा सबसे दिल्चेस अगर हम आपको बात बताए तो जो जैकेट पे लगा बटन आप देख रहे हैं यह बटन की जो अगर हम कहें ओवरॉल जो कद है वो करीब 2.5 मीटर से भी बड़ा है यानि जो यहां से एक छोटा सा बटन जो दि सकता है विश्व की सबसे उची यह प्रतीमा है स्टैच्य ओफ लिबर्टी से दुगनी उचाई है इसकी और खास बात यह है कि यहां पर जो लोग आएंगे उनको बहुत सारे आकर्शन भी देखने मिलेंगे ना सिर्फ स्टैच्य ओफ यूनिटी सरदार पटेल की जीवनी पर बना हुआ एक पूरा एक्जिबिशन देखने को मिलेगा साथ ही यह जो बड़ी वाड़ी सडक रहेगी यहां पर फुट कोर्ट के साथ साथ बच्चों के लिए भी कई सारी ऐसी एम्यूजमेंट पार्क जैसी चीज़े बनाई जाएगी साथ ही नर्मदा नदी जो सरद प्रदान मंत्री का ड्रीम प्रोजेक्ट था इसकी नीव जो है वो 2013 में खुद प्रदान मंत्री ने रखी थी और अब 2019 में इसका इनोग्रल खास करके 2000 अभी अक्तूबर में इसका इनोग्रल किया जाएगा और 2019 का जो चुनाव आ रहा है उसके लिए एक सबसे बड़ा खुदी करते हैं